नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई क्लास में। दोस्तों आज के वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं बीए के हिंदी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। सारे क्वेश्चन और आंसर कबीर दास जी से रिलेटेड होने वाले हैं। तो कबीर दास जी से संबंधित आपके आने वाले एग्जाम में, जब भी आपका एग्जाम होगा 2022 में, ठीक है, तो कबीर दास जी से संबंधित कम से कम 8 से 10 नंबर के क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाते हैं। तो कबीर दास जी से संबंधित जितने भी एग्जाम में क्वेश्चन आंसर पिछले कई सालों में पूछे गए हैं या पूछे जाते हैं, वो सारे मैंने इस वीडियो में इंक्लूड कर दिए, यानी इस वीडियो में शामिल कर दिए। तो वीडियो अगर आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखेंगे तो गारंटी के साथ मैं कह सकता हूं कि आपको इस वीडियो से छः से सात नंबर आप लोगों के 100% क्लियर हो जाएंगे, क्योंकि टॉप लेवल के क्वेश्चन और आंसर है जो कि कबीर दास जी से संबंधित हमेशा पूछे जाते हैं, वही मैंने बहुत ही मेहनत करके सारे क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं। तो शुरू करते हैं वीडियो को और आपको एक एक क्वेश्चन और आंसर बताने का प्रयास करेंगे। बस एक ही रिक्वेस्ट है, वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखेंगे। आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तब आप लोग खुद ही समझ जाएंगे कि कौन से लेवल के क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के इस वीडियो का जो पहला क्वेश्चन है वो है कबीर का जीवन परिचय प्रस्तुत करते प्रस्तुत कीजिए तथा उनके व्यक्तित्व की विशेषता पर प्रकाश डालिए। तो कबीर दास जी का जीवन परिचय बताना है और उनका व्यक्तित्व यानी वो किस टाइप के व्यक्ति थे, उनकी विशेषताओं पर वर्णन करना है, प्रकाश डालना, कुछ डिटेल में लिखना है। तो चलिए बढ़ते हैं, क्योंकि आप सभी को मालूम कि इस बार सब्जेक्टिव बेस का एग्जाम होने वाला है, यानी लिखित रिटर्न आप लोगों का एग्जाम होने वाला है। तो ध्यान से समझिएगा, कुल मिला के ये आप समझ लीजिए इनका जीवन परिचय है पहला, उसके बाद इनकी और भी जो विशेषताएं वो हम आपको बताएंगे। तो आंसर में लिखा है कि कबीर दास जी का जन्म, ध्यान दीजिएगा, कबीर दास जी का जन्म संवत 1455 या 56, यानी कि मैं आपको सबसे क्लियर बात ये बता दूं, कबीर दास जी के जो जन्म है उनके बहुत सारे मतभेद हैं, अलग-अलग तिथियों में अलग-अलग जो लेखक हैं वो मानते हैं और अलग-अलग जगहों पे। लेकिन जहां तक मुझे जानकारी है, जहां तक मैंने रिसर्च किया है, वहां तक कबीर दास जी का जन्म हो संवत में थी। ध्यान दीजिएगा, संवत की बात हो रही है, सन की बात नहीं हो रही, सन की बात आगे होगी। संवत 1455 या 56 में जेठ सुदी पूर्णिमा सोमवार को काशी में हुआ था, या फिर आप लोग कह सकते हैं 14वीं या 15वीं शताब्दी में इनका जन्म हुआ था, ऐसा भी कह सकते हैं, ठीक है। सोमवार को काशी में हुआ था। लोगों का कहना है कि इनका जन्म एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था। वह लोक भय के कारण इन्हें लहर तारा नामक तालाब के निकट फेंक आई थी। यानी कि एक इनका जो जन्म हुआ था वो एक विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था, ये लोगों के अनुसार माना जा रहा है, ये लोगों का कहना है जहां तक उन्हें संदेह मिला है, हालांकि कोई एग्जैक्ट इसका बारे में नहीं कह पाया है, लेकिन कहने में ये जो आया है वही मैं आपको प्रोवाइड कर रहा हूँ, वही बता रहा हूँ, ठीक है। वह लोक भय यानी कि समाज में लोग क्या कहेंगे, इस कारण से उसने लहर तारा नामक एक तालाब था जहां पर उसे फेंक आई थी, या फिर आप लोग कह सकते हैं रख आई थी, ठीक है। तो अगला पॉइंट इसमें है कि यह, ठीक है, ये नीमा नीरू नामक के दंपति जुल्हे को प्राप्त हुए। यानी कि जब वो फेंक आई तो नीमा और नीरू कहीं पर जा रहे थे या फिर यहाँ पर आए थे तो उनको वहाँ पर बच्चा मिला, ठीक है, जो कि कबीर दास थे। नीमा, ठीक है, नीरू नामक के दंपति जुल्हे को प्राप्त हुए और उसने कबीर का पालन पोषण किया। यानी कि बच्चा तो छोटा था इसलिए उनका पालन पोषण करना बहुत ही प्रॉब्लम फेस करने वाला था, लेकिन उन्होंने इसका पालन और पोषण किया। लिखा है कि कबीर की पत्नी, क्योंकि इनमें जो इनका जीवन परिचय वो शॉर्ट में बताया जा रहा है, ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना है, ठीक है, ज़्यादा डिटेल में जाएंगे तो वीडियो तो दो तीन घंटे की बनेगी, ठीक है। लिखा है कि कबीर की पत्नी का नाम लोई था, यानी कि जब वो बड़े हो गए तो उनकी शादी हो गई, जिस, ठीक है, जिसका, जिससे इनकी शादी हुई थी उनका, उनकी पत्नी का नाम था कबीरदास जी की नाम लोई था, ध्यान रखिएगा। उनके कमाल और कामली ना, नामक दो संतानें भी थी, यानी कि कबीर की जो पत्नी थी, ठीक है, जब शादी हो गई तो इनके दो संतानें भी हुई। जो लड़का था उसका नाम कमाल और जो पुत्री थी उसका नाम कमाली था, नामक दो संतानें हुई, ठीक है। और लिखा है कि इनके गुरु का नाम, ठीक है, इनके जो गुरु थे उनका नाम था रामानंद। इन्हें राम नाम की दीक्षा रामानंद से मिली थी। ध्यान रखिएगा, आपके एग्जाम में क्वेश्चन आ सकता है कि राम नाम की जो दीक्षा है उनको किस गुरु से मिली थी, तो वहां पर आंसर आप लोगों को लिखना है रामानंद से मिली थी, ठीक है। लिखा है कि आजीवन कबीर, ठीक है, आजीवन कबीर काशी में रहे, अंत में मृत्यु के समय मगहर चले गए। इनकी मृत्यु संवत 1575 ईस्वी में, ध्यान दीजिएगा संवत की बात हो रही है, सन की नहीं, कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। इनकी मृत्यु संवत 1575 में हुई है। इस प्रकार ये 120 वर्ष तक जीवित रहे। सूत्रों के मुताबिक या लेखक के अनुसार ये माना गया है कि इनकी जो मृत्यु है वो 1575 ईस्वी में हुई थी, जिससे ये 120 साल जीवित रहे हैं, ठीक है। ये सूत्रों के मुताबिक पता चल रहा है मुझे, मैं तो था नहीं उस समय, इसलिए मैं कंफर्म नहीं कह सकता हूँ कि ये 120 थे कि 30 थे, ठीक है। जो लेखक बता रहे हैं वही मैं आप तक प्रोवाइड कर रहा हूँ, हालांकि एग्जाम में आप लोग यही लिखिएगा, ठीक है। और लिखा है कि कबीर निर्भीक स्वतंत्रता, ठीक है, स्वतंत्र चेता, उदार, परम संतोषी, सत्यवादी, अहिंसा और प्रेम के समर्थक, ठीक है, ब्रह्मांडम्बर विरोधी और क्रांतिकारी सुधारक थे। मस्त मौला बे, ठीक है, बेपरवाह और फक्कड़ फकीर थे। यानी कि जो मस्त मौला है इनको शायद आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने ही इनको उपा या फिर कहा था मस्त मौला, यानी ठीक है। तो लिखा है कि फक, ठीक है, फक्कड़ फकीर थे, वे जन्मदात विद्रोही थे और उनमें अदम्य साहस और आत्मविश्वास भरा था, ठीक है, यानी कि वो आत्मविश्वासी थे, ठीक है, स्वयं पर विश्वास करते थे। लिखा है कि उन्होंने जीवन पर्यंत अपनी अटपटी वाणी से कदाचार, अनाचार, अत्याचार और डट कर विरोध किया। ये प्रखर प्रतिभा तथा विलक्षण व्यक्तित्व से संपन्न थे। आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी कबीर के व्यक्तित्व की ठीक है विलक्षणता को इंगित करते हुए कहते हैं, हिंदी साहित्य के हजारों वर्षों में कबीर जैसा व्यक्तित्व लेकर कोई लेखक उत्पन्न नहीं हुआ। यानी कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी कहते हैं कि जो हिंदी के, जो हिंदी साहित्य है उसमें हजारों वर्ष में कबीर जैसा, ठीक है, कबीर जैसा व्यक्तित्व लेखक, ठीक है, या व्यक्तित्व लेकर कोई लेखक उत्पन्न नहीं होगा हुआ है, ठीक है। तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, सेंटेंस आप लोग याद रखिएगा, ठीक है, जो कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी अपनी भाषा में कहते हैं, ठीक है। और लिखा है कि वे सिर से पैर तक अस्तमौला, स्वभाव से फक्कड़, आदत से अक्कड़, भक्त के सामने निरीह, भेषधारी के आगे प्रचंड, दिल के साफ, दिमाग से दुरुस्त, भीतर से कोमल, बाहर से कठोर, जन्म से ठीक है, स्पर्श और कर्म में वंदनीय थे। यानी ये इनके मेन मेन पॉइंट है जो कि आप लोग याद रखेंगे तो एग्जामर, जो एग्जामिनर आप लोगों की कॉपी चेक करेगा, अगर ये पॉइंट लिख देंगे तो वो हर हाल में आप लोगों को जितने का क्वेश्चन रहेगा उतने पूरे का पूरे मार्क्स आप लोगों को देगा। तो इस तरह का जो इनका जीवन परिचय है और इनका व्यक्तित्व कैसे था, ठीक है, उसके बारे में मैंने आपको बताया। तो ध्यान से इसको दो से तीन बार इनके जो जीवन परिचय वो रट लीजिएगा, इसी से बहुत सारे क्वेश्चन आप लोगों को क्लियर हो जाएंगे, ठीक है, बहुत सारे क्वेश्चन इसी से मिलते जुलते आएंगे, ओके। तो सबसे पहले क्लियर हो गया, ठीक है। अब इसी में दूसरा क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे और आपको हम ये बता दें इस वीडियो में सारे तरीके के क्वेश्चन हैं, लघु उत्तरीय, अति लघु उत्तरीय और व्याख्या बेस, यानी कि सभी टाइप के क्वेश्चन हैं इसमें, अगर आप ध्यान से समझेंगे, ठीक है। पहले यानी कि दूसरा क्वेश्चन इसमें है कि कबीर की भाषा पर संक्षिप्त प्रकाश डालिए, यानी कबीरदास जी की भाषा कैसी थी उसके बारे में संक्षिप्त में आप लोगों को लिखना है या प्रकाश डालना है, ठीक है। चलिए देखते हैं। लिखा है कि कबीर की भाषा भी कहने के लिए उज्जोड़, गवई, गंवारू, चाहे जो कुछ भी कह लीजिए, जिसकी अभिव्यक्त के छलकते सौंदर्य पर बड़े बड़े नागर और परिष्कृत कवियों की भाषा निछावर की जाती है, ठीक है। जहाँ पर डॉक्टर पारसनाथ तिवारी जी कहते हैं, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने कबीर की भाषा में को पंचमेल सदुक्कड़ी कहा है। याद रखिएगा, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने ही कबीर की भाषा को पंचमेल सदुक्कड़ी कहा है, ठीक है। वास्तव में उन्होंने भाषा और काव्य कला पर विशेष ध्यान दिया। वे अंतर्मन की प्रेरणा से, ठीक है, अंतर्मन की प्रेरणा के वशीभूत हो कभी कर्म करते थे, ठीक है। इसलिए इनकी, ठीक है, इसलिए उनकी वाणी को सुगठित संस्कृतनिष्ठ भाषा की उतनी आवश्यकता नहीं थी जितनी अनूठे भावों की अद्भुत उत्प्रेरणा शक्ति की। कबीर की रचनाओं में लगभग आधा दर्जन भाषाओं के शब्द उपलब्ध होते हैं। पंडित परशुराम चतुर्वेदी कबीर काव्य में विभिन्न भाषाओं का उदाहरण ठीक है, अधोलिखित रूप में प्रस्तुत करते हैं, जो कि निम्नवत है। चलिए देखते हैं इनकी भाषा जो कितने प्रकार की थी वो यहाँ पर आप सभी के सामने निम्नवत है, जो कि आप लोग ध्यान देंगे, ठीक है।
पहली है अवधि। अवधि में इन्होंने एक सेंटेंस या फिर आप सब कह सकते हैं एक पंथ या फिर उदाहरण के लिए इन्होंने कहा है अवधि में, समझिएगा, जस तू तस तेहि कोई न जान और तैसे नानत, ठीक है, नाचत मैं दुख पावा, ठीक है। तो ये है अवधि भाषा में इनकी एग्जाम्पल या फिर आप लोग कहते हैं एक पंक्ति। और ब्रज भाषा में इन्होंने लिखा है, ठीक है, उदाहरण के लिए कि अपनायो आपुन ही बरसायो ही और लेठ्यो भीम बहुत पछतातो लालच लागो करहन, ठीक है, करहा करनी। तो ये इनकी ब्रज भाषा की पंक्ति है या फिर आप लोग कह सकते हैं उदाहरण है। फिलहाल मेरे बोलने में कुछ अगर मिस हो जाए तो आप लोग समझ लीजिएगा, ठीक है। लिखा है कि भोजपुरी में दांत गैल मोर पान खात, केस गोल मोर गंग नहात, तो ये भोजपुरी में इन्होंने बोला है। और इसी तरह खड़ी बोली में बोला है यह मन चच्चल चोर है मन है शुद्ध उगार। और पंजाबी में कहा है लुड़ बिलग्गा पणी पणिया पान, ठीक है, लूना बिलांग, तो इन्होंने पंजाबी में ये कहा। और लिखा राजस्थानी में क्या जाड़ो उस पीयू को कैसे रहस्य रंग, तो इन्होंने ये राजस्थानी में कहा है, ठीक है। और लिखा है कि इस प्रकार हम देखते हैं कि कबीर की भाषा विभिन्न भाषाओं की खिचड़ी है, उसका सम्मिश्रण उनकी भाषा का प्रमुख प्रभाव उनकी तीव्र अनुभूति के कारण है। डॉक्टर रामकुमार वर्मा कबीर की भाषा की विशिष्टता को उजागर करते हुए कहते हैं, कबीर ने अपनी प्रखर भाषा और ही तीखी भाव व्यंजना में से जिस काव्य का सृजन किया है वह साहित्यिक मर्यादा का अतिक्रमण भले ही कर गया हो, किंतु उसके द्वारा साहित्य और धर्म में युगांतर अवश्य आया है। तो ये जो है क्वेश्चन, ये है काव्य की भाषा पर संक्षिप्त परिचय। जो उनकी भाषा थी वो कितनी कितनी भाषाओं में इन्होंने पंक्ति या फिर दोहे या फिर सोरठा इन्होंने लिखे हैं, तो कि यहाँ पर आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिला। यानी कि इनकी जो भाषा थी वो पंचमेल की खिचड़ी थी, यानी कि बहुत सारी भाषाओं में इन्होंने बहुत सारे दोहे का, ठीक है, सोरठा या फिर जो भी उदाहरण है इन्होंने किए हैं। तो ये इनकी, इसीलिए इनको बताया गया पंचमेल की खिचड़ी। तो ये इनकी भाषा पर थोड़ा सा संक्षिप्त परिचय जो कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन इसी में है कि कबीर के समय की सामाजिक एवं धार्मिक स्थिति पर प्रकाश डालिए। कबीर के जो समय में सामाजिक में और धार्मिक जो स्थिति थी उस पर क्या, उस समय की क्या स्थिति थी, ठीक है, उस पर आप लोगों को संक्षिप्त में लिखना है। तो पहला है सामाजिक, यानी कि समाज की जो भेदभावना थी वो कैसी थी, समाज के बारे में समझते हैं। लिखा है कबीर का युग, ठीक है, वैमनस्य, विरोध, आडंबर, सांप्रदायिकता, पाखंड, कुरीतियों और कुंडाओं से ग्रस्त था। हिंदू जाति का सामाजिक जीवन जर्जर और विश्रृंखला हो गया था। हिंदुओं की वर्ण व्यवस्था जटिलतम रूप धारण करती जा रही थी। ब्राह्मण, पांडे, पुजारी और मुल्ला मौलवी धर्म के ठेकेदार बन बने हुए थे। इन्होंने जाति पाति के बंधन कठोर करके हिंदू जनता में विष के बीज बो दिए। यानी कि जो वहाँ पर मुल्ला और मौलवी थे वो अपने आप को ठेकेदार समझते थे। वहीं पर कबीरदास जी ने एक ऐसा मतलब कि नियम कानून या फिर आप कह सकते हैं उन्होंने ऐसा एक बीज बोया जिससे हिंदुत्व को जन्म, यानी कि हिंदुत्व को बढ़ावा देने लगे, ठीक है। और लिखा है कि हिंदू में विष के बीज बोते बो दिए थे। उच्च जातियों, निम्न कोट के जातियों को हे, ठीक ठीक है, ये तथा निंदनीय समझती थी तथा उनके साथ दुर्व्यवहार करती थी। निम्नवर्गीय यानी कि निम्न वर्ग के जो लोग थे, समुदाय को जटिलतम वर्ण व्यवस्था के कारण तिरस्कृत किया जा रहा था। अब निम्न वर्ग के सक्षम मुस्लिम धर्म का ही द्वार उन्मुक्त था, जिसमें जत, ठीक है, जातिगत भेदभाव नहीं था। ऐसी विषम सामाजिक परिस्थितियों में संत कबीर ने सामाजिक कृतियों और मिथ्या, ठीक है, अभी ठीक है, अविश्वासों का अखंडन किया और दोनों जातियों के भेदभाव की खाई को पटाने के लिए भरसक प्रयत्न किया। यानी कि जो भेदभाव था जात को लेकर, उन्होंने अपने हिसाब से उसको मिटाने की कोशिश की कि जात धर्म पे आप लोग विशेष ध्यान न दीजिए, सब लोगों को जो निम्न वर्ग के हैं या उच्च लोग के हैं या एकदम नीचे लेवल के जो लोग हैं उनके साथ दुर्व्यवहार न किया जाए। तो ये अपने अनुसार समाज में ये इन्होंने प्रयास किया समाज को सुधारने का। फिलहाल आप लोगों को मालूम कि इस समय क्या चल रहा है, आज की स्थिति क्या है, लेकिन उन्होंने काफ़ी प्रयास किया समाज में, ठीक है, कि सबको एक समान देखा जाए। और लिखा है कि धार्मिक स्थिति में क्या प्रॉब्लम थी, चलिए पढ़ते हैं। धार्मिक स्थिति कैसी थी, लिखा है कि कबीर के युग में नाना प्रकार की धार्मिक, ठीक है, साधनाओं का प्रचलन था। हिंदू धर्म वैष्णव, शैव, शाक्त, बौद्ध और जैन जैसे अनेक धर्मों संप्रदायों में विभक्त हो गया था। फिर फिर ये संप्रदाय भी अनेक उपभागों में विभाजित हो गए। ब्राह्मण समाज के ठेकेदार बने हुए थे। मुसलमान तलवार के बल पर हिंदुओं को मुस्लिम धर्म ग्रहण करने के लिए बाध्य कर रहे थे। यानी ध्यान दीजिएगा, मुसलमान तलवार के बल पर हिंदुओं को मुस्लिम धर्म का ग्रहण करने के लिए, यानी कि जो मुसलमान थे वो हिंदुओं लोगों को कह रहे थे कि आप हमारे ही धर्म में शामिल हो जाइए, ठीक है। और लिखा ग्रहण करने पर बाध्य कर रहे थे। मुस्लिम धर्म में भी कट्टरपंथ, आडंबर, पाखंड तथा मिथ्याचार बहुलता के साथ परिव्यक्त था। संत कबीर ने दोनों धर्मों में व्यक्त आडंबरों, कृतियों एवं बुराइयों को नज़दीक से देखा और परखा था। इसलिए इससे रणा पाने के लिए उन्होंने जनता के समक्ष एक नवीन प्रेम भक्ति का मार्ग प्रस्तुत किया। कबीर ने, ध्यान दीजिएगा, कबीर ने योगानुकूल अपनी वाणी को संवारा और एक सच्चे युग दृष्टा के रूप में जनता के सामने आए। डॉक्टर हर्षे, ठीक है, हरसेवक पांडे के अनुसार कबीर आदि संतों की जो ही अपनी भावनाओं का, ठीक है, अपनी भावनाओं को व्यक्त करने की स्वतंत्रता मिली, उनको सोया ज्वालामुखी जाग उठा। उनके विद्रोही भावनाएं, ठीक है, जो समान, ठीक, समानतों या धर्म चांचयों के भय से दबी हुई थी, बड़े वेग के साथ तू कत भावन हम कत सूदा की चुनौती देते हुए फूट निकली। उन्होंने जाति पाति, पूजा अर्चना, तीर्थ व्रत, माला तिलक सब पर, ठीक है, कुठाराघात करना शुरू किया। तो ये इन्होंने धार्मिक के क्षेत्र में काफ़ी अपना योगदान दिया, जो कि कबीरदास जी ने। तो ये रहा धार्मिक ठीक है, सामाजिक और धार्मिक स्थिति पर कबीरदास जी के समय पर क्या स्थिति थी और उनमें क्या सुधार किया, उसके बारे में संक्षिप्त, इसका बारे में संक्षिप्त परिचय। तो आई होप आप लोगों को सामाजिक और धार्मिक स्थिति के बारे में समझ में आ गया होगा। ये जो स्थिति थी वो कबीरदास जी के समय की थी, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन जो है वो व्याख्या पे आधारित है। तो व्याख्या आप लोगों के एग्जाम में आना ही आना है, कंफर्म है कि अति लघु उत्तरीय, लघु उत्तरीय, विस्तृत उत्तरीय और वैकल्पिक क्वेश्चन पूछे ही पूछे जाने हैं। तो व्याख्या में क्या सिस्टम है चलिए देखते हैं। आप सभी के एग्जाम में व्याख्या भी ऐसे ही आएंगे जो कि आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। लिखा है इसी प्रकार सेंटेंस रहेगा या उदाहरण या पंक्ति या फिर आप लोग कह सकते हैं सोरठा, दोहा, इसी तरह के आप लोगों को मिलेंगे, ठीक है। दो या दो पंग उसमें रहेंगे या फिर आप लोगों को कहीं कहीं पर और भी ज़्यादा देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बारे में आप लोगों को कहीं छोटा पर कहीं बड़ा पर शब्दार्थ और दोहा का आप लोगों को व्याख्या करना होगा, या फिर उसमें जो उन्होंने लेसन लिखे हैं, जो उन्होंने पाठ लिखे हैं, उसके बारे में उसका वो लिखना पड़ेगा आप लोगों को, संदर्भ सहित व्याख्या करनी होगी। तो चलिए इस काम करते हैं संदर्भ सहित व्याख्या इस पंक्ति का या फिर इस सोरठा का या फिर इस दोहा का, जो अपनी भाषा में आप समझ लीजिए। लिखा है कि पीछे लागा जाए था लोक वेद के साथ, आगे ते, ठीक है, आगे थे सतगुर मिला दीपक दिया हाथ। चलिए इसके बारे में क्या सकते हैं, ये पंक्ति कहाँ की और किस क्या कहा गया है, इसका मतलब क्या है समझते हैं संक्षिप्त में, यानी कि थोड़ा ज़्यादा लॉन्ग में नहीं, थोड़ा जिस जिस भाषा में आप लोगों को समझ में आ जाए। तो संदर्भ में आप लोगों की इस तरह की पंक्ति आ जाएगी तो आप लोगों को संदर्भ सहित व्याख्या में लिखना, पहले संदर्भ की हेडिंग डाल देना है, उसके बाद लिखना है थोड़ा मोटे में, यानी कि ब्लैक और आप लोग समझ गए होंगे ब्लू पेन का यूज करके, ठीक है। तो ब्लैक पेन से लिखना है संदर्भ, उसके बाद लिखना है कि प्रस्तुत दोहा श्याम सुंदर दास द्वारा संपादित कबीर दास के गुरुदेव को अंग, ठीक है, गुरुदेव को अंग से उद्धृत है, जिसके रचयिता श्री कबीर दास जी हैं। तो इस तरह आप लोगों को इसका संदर्भ लिखना है, यानी कि जो पंक्ति या फिर जो दोहा है वो कहाँ से लिया गया है, ठीक है, उसके रचयिता कौन है, बस यही संदर्भ में आप लोगों को लिखना है, ठीक है। तो ये दोहा जो प्रस्तुत है श्याम सुंदर दास द्वारा संपादित कबीर दास जी के गुरु देव को अंग से उद्धृत है, जिसके रचयिता श्री कबीर दास जी हैं। तो इसमें प्रसंग में क्या लिखना है, लिखा है कि गुरु के ज्ञान को संसारिकता एवं अज्ञान के अंधकार को मिटाने वाला बताया गया है, यानी कि प्रसंग इसमें यही है कि गुरु के ज्ञान की जो संसारिकता एवं अज्ञान के अंधकार को मिटाने के लिए, ठीक है, बताया गया है। इसमें व्याख्या में क्या पढ़ लिखते हैं, हम पढ़ते हैं क्या लिखा है, यानी कि जो पीछे लागा जाए था, लिखा कि कबीरदास जी कहते हैं कि बिना किसी सोच विचार के संस्कृतता एवं धर्म ग्रंथों को आत्मसात करके उसी के मार्ग का अनुकरण कर रहा था। ध्यान दीजिएगा, कबीरदास जी कहते हैं कि बिना किसी सोच विचार के, ठीक है, सांस्कृतिकता एवं धर्म ग्रंथों को आत्म ठीक है, आत्मसात करके उसी मार्ग का अनुकरण कर रहा था। आगे सतगुरु मिल गए, ध्यान दीजिएगा, आगे सतगुरु मिल गए, यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आगे ते थे सतगुरु मिले, तो वही बताया जा रहा, आगे सतगुरु मिल गए, उन्होंने ज्ञान रूपी दीपक मेरे हाथ में दे दिया। यहाँ पर दीपक दिया हाथ, यानी कि ज्ञान रूपी हाथ में दीपक रख दिया, जिससे मेरी अंधानुकरण की प्रवृत्ति समाप्त हो गई। ठीक है, जिसलिए वहाँ पर जो उनकी जिसमें बताया गया है कि जब उन्होंने उनके ज्ञान रूपी हाथ में दीपक रख दिया था, जिससे जो अंधानुकरण की प्रवृत्ति थी वो पूरी तरह समाप्त हो गई। ठीक है, तो ये रही इसकी जो संक्षिप्त में व्याख्या, आप लोग ध्यान से आराम से पढ़ लीजिएगा बाद में, तो आप लोगों को पूरी डिटेल में समझ में आ जाएगा। इसमें मुख्य विशेष क्या था, मेन पॉइंट क्या था वो समझते हैं। लिखा था पहले पॉइंट में, इसमें कबीर सतगुरु से भेंट से पूर्व की स्थिति का चित्रण करते हैं, और दो नंबर में है सतगुरु के ज्ञान दीपक को पा लेने के बाद कबीर ने स्वाभिन, ठीक है, सो स्वानुभूति का महत्व समझा, उसी का चिंतन किया गया है। ठीक है, तो उसी के बारे में बताया गया है। तो इसका विशेष इसमें क्या था वो भी बता दिया, व्याख्या प्रसंग संदर्भ, तो आप लोग इसको समझ लीजिएगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट व्याख्या है। ठीक है, ये वाली दोहा की। इसी में नेक्स्ट दोहा भी आप लोगों को मिल जाएगा। लिखा है कि चौसठ दीवा जाय कर चौदह चंदा माह, तही घारी किसको चिन्हड़ो जही घरी गोविंद नहाए। तो ये भी एक दोहा है जो कि ये भी श्री कबीरदास जो कबीरदास जी हैं उन्हीं के द्वारा रचित है। तो इसका जो संदर्भ होगा वो सेम हो जाएगा कि प्रस्तुत दोहा श्याम सुंदर दास द्वारा संपादित कबीरदास जी के गुरुदेव को अंग से उद्धृत है, जिसके रचयिता श्री कबीरदास जी हैं, इसलिए सेम था तो मैंने यहाँ पर लिखा नहीं। तो आप लोग फिलहाल जब आपका एग्जाम होगा तो सेम का सिस्टम मत रखिएगा, जितने भी व्याख्या जितने भी सॉरी जितने भी दोहा होंगे उनके भले ही सेम ही कभी के हों तब भी आप लोग उनका संदर्भ लिख दीजिएगा। ठीक है, तो मैंने नहीं लिखा, शॉर्ट में आप लोग समझ जाएंगे। ठीक है, तो इसमें जो प्रसंग मेन पॉइंट क्या उसको देखते हैं। लिखा है कि निर्गुण ब्रह्म की महिमा बताई गई, यानी कि इस जो दोहा है इसमें निर्गुण ब्रह्म की महिमा बताई गई है। और व्याख्या में आप लोगों को क्या लिखना है कि यदि किसी के घर में चौंसठ दीपक को एक साथ जलाया जाए, यहाँ पर लिखा है कि चौंसठ दिया जाए करे, वही बताया जा रहा है कि किसी घर में चौंसठ दिया को एक साथ जलाया जाए, ठीक है, और उसमें चौदह चंद्रमा की चांदनी भी समाहित हो जाए। और वहीं पर यहाँ पर लिखा रहा चौदह चंदा माह, यानी कि चौदह चंद्रमा की चांदनी समाहित हो जाए, चौदह चंद्रमा है। और लिखा है कि फिर भी यदि वह निर्गुण ब्रह्म का प्रकाश नहीं है तो, तो वहीं पर यहाँ पर लिखा ते ही घर किसको चिन्हड़ो, ठीक है, तेही घरी किसको चिन्हड़ो जही घर गोविंद नाय। तो वहीं पर बताया गया है कि यदि वहाँ निर्गुण ब्रह्म का प्रकाश नहीं है तो वहाँ सदा अंधेरा ही रहता है। तो वहीं पर बताया गया अगर जहाँ पर, ठीक है, निर्गुण ब्रह्म का प्रकाश नहीं रहता तो वहाँ सदा ही सदा अंधेरा रहता है। जहीं गिर गोविंद नहीं है तो वहाँ पर अंधेरा ही रहेगा। तो ये है, ये जो दोहा गया इसकी व्याख्या संक्षिप्त में, ठीक है। और इसमें विशेष क्या था, पॉइंट वाइज करके है, पढ़ लीजिएगा। लिखा है कि इस साखी में घर का आशय शरीर से है, ध्यान दीजिएगा, इस साखी में घर का आशय जो है शरीर से है। और लिखा दूसरा पॉइंट है विशेष, इसमें क्या है लिखा है, यदि किसी व्यक्ति को चौंसठ कलाओं और चौदह विद्याओं का ज्ञान हो और उसमें ईश्वरीय प्रकाश का अभाव है तो वह मूल्यवान है। यानी कि कि अगर उसके अंदर चौंसठ कला है और चौदह विद्याओं का, ठीक है, विधाओं का ज्ञान है, ईश्वर प्रकाश का अभाव तो वो मूल्यवान है। अगर इन सभी का ज्ञान है और ईश्वर का प्रकाश नहीं, यानी कि ईश्वर का जो अभाव नहीं है, ठीक है, अब नहीं है तो वो किसी भी प्रकार से मूल्यवान नहीं हो सकता, ठीक है। तो इसमें वही बताया गया वह निर्मूल्यवान है, ठीक है, अभाव है तो वो निर्मूल्यवान है, ओके। इसी में नेक्स्ट है विशेष वह लिखा है कि कबीरदास जी ने, ठीक है, कबीरदास जी ने ज्ञाछभर भक्त के अभिनत्व, ठीक है, अभिनंत्व को दर्शाया है। तो ये है इसकी विशेष जो कि इस दोहा की, तो आप लोग ध्यान से समझ लीजिएगा, बाद में एक दो चार बार पढ़ेंगे तभी समझ में आएगा, एक बार से नहीं आएगा, ये मैं पहला पहले भी बोल चुका हूँ। नेक्स्ट दोहा है कि माया दीपक नर पतंग भूमि, ठीक है, भूमि भूमि युव पडंत, कहे कबीर गुर ज्ञान थे एक आध उपरंत। तो इसमें भी जो है संदर्भ वही हो जाएगा, संदर्भ कौन सा हो जाएगा जो मैंने आप लोगों को ऊपर बताया कि प्रस्तुत दोहा श्याम सुंदर दास द्वारा संपादित कबीर दास, जिसे कबीर दास जी के गुरुदेव को अंग से उद्धृत है, जिसके रचयिता श्री कबीर दास जी हैं। तो यही आप लोगों को इसमें भी संदर्भ डाल के हेडिंग लिख देना है, क्योंकि सिमिलर था तो मैंने टाइप नहीं किया, ठीक है। और इसमें प्रसंग है, प्रसंग यानी कि इस दोहा का प्रसंग हो जाएगा माया की उपमा दीपक से तथा मनुष्य को पतिंगा बताया गया है, यानी कि माया की उपमा दीपक से तथा मनुष्य को पतिंगा बताया गया है। तो चलिए व्याख्या समझते हैं। लिखा है व्याख्या में कि कबीरदास जी कहते हैं कि माया दीपक, ध्यान दीजिएगा, कबीरदास जी कहते हैं कि माया दीपक की तरह और मनुष्य पतंगे की भांति है, यानी कि माया है जो, ठीक है, वो दीपक की तरह है और जो मनुष्य है वो पतंगे की भांति है, ठीक है। और माया रूपी दीपक की ओर आकर्षित होकर भ्रम के वशीभूत होकर उसमें गिरता रहता है। वहीं पर यही बताया जा रहा है कि भूमि भूमि उपपटंत, ठीक है, इसलिए बताया जा रहा है इसमें कि वो मनुष्य पतंगे के भांति वो माया रूपी दीपक में, ठीक है, माया रूपी दीपक की ओर आकर्षित होकर भ्रम से वशीभूत होकर उसमें गिरता रहता है। और कबीरदास जी कहते हैं कि गुरु के इस ज्ञान से एक आध मनुष्य ही उबर पा, ठीक है, उबर पाते हैं। तो वही यहाँ पर बताया गया है कि कहे कबीर गुरु ज्ञान थे एक आध उपरंत, यानी कि कबीर जी के इस ज्ञान से, ठीक है, आ, कबीर जी, कबीरदास जी कहते हैं गुरु के इस ज्ञान से एक आध मनुष्य ही उबर पाते हैं, कहे कबीर गुरु ज्ञान थे, ठीक है। तो वही यहाँ पर पंक्ति बताई गई है कि गुरु के ज्ञान से कोई ही एक आधा, ठीक है, कोई एक ही आध मनुष्य उबर पाते हैं और बाकी कोई उबर नहीं पाते हैं। तो ठीक है, ये इसके जो दोहा थे, इसकी जो संक्षिप्त सहित व्याख्या मैंने आपको बताई, इसमें जो विशेष है वो देख लेते हैं। लिखा है कि इस साखी में माया के आकर्षण और उससे मुक्ति को दर्शाया गया है, और दूसरा है विशेष इसमें गुरु के ज्ञान से ही इस भावबंधन से युक्त संसार से मुक्ति हो पाया, पाया जा सकता है। तो ये जो दोहा है इसमें विशेष क्या था, ठीक है, वही बताया गया है, ठीक है, यही है विशेष एक दो पॉइंट में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है जो कि आप लोगों को ध्यान देना, ये आपके एग्जाम में आएंगे आएंगे दो तीन नंबर के जो भी आए, ठीक है। ये अति लघु उत्तरीय बेस के क्वेश्चन है। लिखा है कि कबीर का जन्म कब और कहाँ हुआ था, तो आंसर में आप लोगों को लिखना है कि कबीर दास जी का जन्म तेरह सौ सन, यहाँ पर सन की बात हो रही है, यहाँ पर संबत नहीं, ऊपर आपने जो देखा था चौदह सौ, ठीक है, पचपन या छप्पन, तो वो संबत था, यहाँ सन है, ठीक है, तो इसमें कंफ्यूजन ना हो जाइएगा, ठीक है। तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में, ठीक है, तेरह सौ सन तेरह सौ अट्ठानबे ईस्वी में काशी में कबीरदास जी का जन्म हुआ था। और लिखा है कि मुसलमानों के अनुसार कबीर के गुरु कौन थे, यानी कि मुसलमानों के अनुसार कबीरदास जी के गुरु कौन थे, कौन थे, तो लिखा है मुसलमानों के अनुसार कबीर के गुरु सूफी फकोर शेख ताको थे। और हिंदुओं के अनुसार आप सभी को मालूम, मैंने बताया था रामानंद जी, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा है कि कबीर किस शासक के समकालीन थे, तो जो कबीरदास जी थे वो कबीरदास जी सिकंदर लोदी के समकालीन थे, ओके, ध्यान रखिएगा, मोस्ट Important Question है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कबीर को वाणी का डायरेक्टर किसने कहा, तो कबीर को वाणी का डायरेक्टर आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने कहा है, ध्यान रखिएगा। डायरेक्टर बहुत मोस्ट Important Question, कई बार क्वेश्चन रिपीटेड है, तो इस बार भी आपके एग्जाम में आ सकता है। लिखा है कि बीजक क्या है, इसके कितने भाग हैं, चलिए समझते हैं क्या है। तो लिखा है आंसर में कबीर की वाणी के संग्रह को बीजक कहते हैं, यानी कि कबीर की जो वाणी है उसके संग्रह को बीजक कहते हैं। इसके तीन भाग हैं। पहला है साखी शब्द रमैनी, याद रखिएगा मोस्ट Important Question है साखी शब्द रमैनी, ठीक है। ये बीजक के तीन भाग हैं, आपके एग्जाम में आ सकता है कि बीजक के तीन भाग के वर्णन कीजिए या उसके बारे में बताइए, उसका नाम लिखिए, तो आपको लिख देना साखी शब्द रमैनी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कबीर के पारि, ठीक है, पारिवारिक सदस्यों का नाम उल्लेख कीजिए, यानी कि परिवार में कौन कौन थे वो नाम लिखना है, ठीक है, कबीरदास जी के।
आंसर में लिखना, कबीर के पारिवारिक सदस्यों के नाम इस प्रकार हैं। पहला माता पिता जो थे नीमा नीरू थे, जो कि उनका लालन पालन, पालन पोषण किया था। उसके बाद उनकी पत्नी हुई लोई, उसके बाद उनके जन्म हुआ पुत्र पुत्री का, जिसका नाम था कमाल और कामली, याद रखिएगा, ठीक है, कमाल और कमाली। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कबीर का निधन कब और कहाँ हुआ था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कबीरदास जी का जन्म सन 1518 ईस्वी में मगहर में हुआ था, यानी कि मृत्यु से कुछ ही टाइम पहले ये मगहर चले आए थे, ठीक, काशी से। तो इनकी जन्म मृत्यु जो है वो मगहर में ही हुई थी, ठीक है। इनका जन्म आप सबको मालूम काशी में हुआ था और जिनकी डेथ है यानी कि निधन है या देवासन है वो पंद्रह सन पंद्रह सौ अट्ठारह में, ठीक है, मगहर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किन ऐतिहासिक ग्रंथों में कबीर का उल्लेख मिलता है? तो आंसर में लिख देना कि आइन ए अकबरी और दलिस्ताने मजहिब में कबीर का उल्लेख मिलता है। याद रखिएगा, ऐतिहासिक के किन ग्रंथों में इनका उल्लेख मिलता है, तो ये दोनों आप लोगों को ग्रंथ याद रखने, आइन अकबरी और दलिस्ताने मजाहिब, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में अति लघुत्तरीय, लघुत्तरीय और व्याख्या बेस के सारे क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए थे जो कि कबीर दास जी से संबंधित है। आपको ये वीडियो कम से कम तीन से चार बार देख लेनी है, तो आपके सात से आठ नंबर पक्का से पक्का क्लियर हो जाएंगे। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिएगा और इसी तरह के क्वेश्चन चाहिए तो आपको कमेंट सेक्शन में बताना है और Telegram चैनल से जुड़ जाइए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट क्लास के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।